नमस्कार किसान भाई, आज हम इस वीडियो में ग्रीनलैंड कंपनी के प्रोडक्ट रीपर बाइंडर के बारे में बात करेंगे। ये सारे ही प्रोडक्ट मेड इन INDIA है। वह इस वीडियो में हम इन चार रीपर बाइंडर मशीन्स के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। Number one, self propelled four wheel reaper binder machine. Number two, self propelled attached front reaper machine. Number three, tractor back mounted reaper binder machine. Number four, tractor front mounted reaper binder machine. इन मशीन्स की क्या-क्या विशेषताएं, यह किस तरह से काम करती और किसान भाइयों को इनका उपयोग क्यों करना चाहिए, इन सारे ही पॉइंट्स पर डिटेल में वीडियो में आगे चर्चा करेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। आते हैं हमारी पहली मशीन पर, self propelled four wheel reaper binder machine. पहले हम यह मशीन किस तरह से फील्ड पर काम करती है उसका एक छोटा सा वीडियो देखते हैं, उसके बाद में इसकी क्या-क्या विशेषताएं उन पर बात करेंगे। जैसा कि नाम से ही क्लियर है कि यह एक स्वचालित रीपर बाइंडर मशीन है। इसमें फोर व्हील है व 10 एचपी का डीजल ऑपरेटेड इंजन है। चालक को बैठने के लिए एक कंफर्टेबल सीट है जिस पर किसान भाई बैठकर गेहूं, धान, मक्का, ज्वार, बाजरा व अन्य फसलें जिनकी हाइट दो फीट से पाँच फीट तक रहती है उन्हें आसानी से काट सकता है। ना सिर्फ काट सकता है बल्कि यह मशीन पुले भी बनाती है, क्योंकि मशीन का नाम ही है रीपर बाइंडर। रीपर का मतलब होता है काटना व बाइंडर का मतलब होता है बांधना। इस मशीन को हम दोनों तरह से सेल्फ व रोप से स्टार्ट कर सकते हैं। बात करें इसकी वर्किंग कैपेसिटी की तो एक घंटे में हम एक एकड़ तक की फसल आसानी से काट सकते हैं, वह भी ज़मीन से दो इंच से लेकर पाँच इंच तक, क्योंकि इस मशीन में कुछ इस तरह से सेटिंग दी गई है कि आप दो इंच से लेकर पाँच इंच तक जो भी आपके लिए सूटेबल है वह सेट कर सकते हैं। इस मशीन के फ्रंट में चार फीट चौड़ा कटर बार है अब हमारे काम करने का कोई समय नहीं रहता, क्योंकि किसान को दिन में भी काम करना पड़ता है, वह परिस्थितियों के अनुकूल रात को भी काम करना पड़ता है। रात को काम करने में अंधेरे से किसान भाई को परेशानी आती है, इसलिए इस परेशानी को समझते हुए ग्रीनलैंड कंपनी ने इस मशीन में दो एलईडी लाइट आगे की तरफ व एक एलईडी लाइट पीछे की तरफ दी है, जिससे किसान भाई रात में भी अपने काम को आसानी से कर सकता है। अब आते हैं हमारी दूसरी मशीन पर, self propelled attached front reaper machine. इसे हम, जो हमारी पहली मशीन थी सेल्फ प्रोपेल्ड फोर व्हील, उसमें सामने की तरफ अटैच कर सकते हैं। यह मशीन सिर्फ फसल को काटती है, बांधती नहीं है, जो कि नाम से क्लियर है। यह reaper machine है। इसकी वर्किंग कैपेसिटी एक घंटे में डेढ़ एकड़ तक की फसल की कटाई कर सकती है। आते हैं हमारी तीसरी मशीन पर, tractor back mounted reaper binder machine. हम पहले इस मशीन का एक छोटा सा वीडियो की क्लिप देखते, उसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे। जैसा कि नाम व वीडियो से आपको क्लियर ही हो गया होगा कि इसे हम अपने ट्रैक्टर में पीछे की तरफ असेंबल कर सकते हैं। उन सभी ट्रैक्टर में माउंटेड कर सकते हैं जिनकी पावर 35 एचपी से ऊपर है। इससे भी हम उन सभी फसलों को काट सकते हैं जो कि बाकी दोनों मशीनों से काटते हैं। इसकी वर्किंग कैपेसिटी एक घंटे में एक एकड़ तक की फसल काट सकती है। अब आते हैं हमारी लास्ट मशीन पर, tractor front mounted reaper binder machine. जैसा कि नाम से ही क्लियर है कि इसे हम ट्रैक्टर के सामने वाले हिस्से में असेंबल कर सकते हैं, उन सभी ट्रैक्टर में जिनकी पावर 25 एचपी से अधिक है। इस मशीन की वर्किंग कैपेसिटी बाकी मशीनों से थोड़ी ज़्यादा है, यह एक घंटे में डेढ़ एकड़ तक की फसल काट सकती है। इन सारी ही मशीनों में जो बांधने के लिए धागा यूज़ होता है वह ग्रीनलैंड कंपनी खुद बनाती है। यह प्लास्टिक धागा काफ़ी मजबूत होता है जो कि बांधते समय टूटता नहीं है, जिससे हमारी वर्क कैपेसिटी बिल्कुल भी प्रभावित नहीं होती। अब जानते हैं कि यह मशीन किस तरह से किसान भाइयों के लिए उपयोगी है। आज से कुछ समय पहले मजदूर मिलने में कोई परेशानी नहीं आती थी, पर समय के साथ आज हमारी फसल की कटाई के लिए मजदूर मिलने में थोड़ी परेशानी आती है और हो सकता है कि फ्यूचर में हमें मजदूर ही ना मिले, इसलिए यह मशीन हमारी फसल काटने के लिए एक विकल्प और हमें देती है।
साथ ही जब फसल पककर तैयार खेत में खड़ी रहती तो यह किसान भाई के सीने पर सबसे बड़ा बोझ होता है, क्योंकि उसे यही चिंता सताए रहती है कि कहीं उसकी फसल मौसम की मार से खराब ना हो जाए, जैसे कि आंधी और तूफान, और इस समय पर मजदूर ना मिलना उसकी समस्या को और बढ़ा देता है। इसलिए इन मशीन से हमारी मजदूर पर जो निर्भरता है वह खत्म हो जाती, वह हम जब चाहें तब हमारी फसल को काट सकते हैं। Reaper binder machine से हम रोजगार भी ले सकते हैं, क्योंकि इससे हम ना सिर्फ अपनी फसल काट सकते बल्कि हम बाकी किसान भाइयों की फसलें भी काट सकते हैं। हमारे एरिया में एक एकड़ गेहूं की फसल की कटाई का खर्च मजदूर तीन हज़ार रुपये के आसपास लेते हैं और इस मशीन से एक एकड़ की कटाई का खर्च मात्र सौ रुपये के आसपास आता है। हाँ, इस मशीन का खर्च अलग है, ये सिर्फ हमने डीजल और एक्सपेंस का खर्च बताया है। इस मशीन पर आपको गवर्नमेंट की तरफ से 50% गवर्नमेंट सब्सिडी भी मिलती है। आज से तकरीबन 20 से 25 साल पहले ट्रैक्टर को लेकर भी किसान भाइयों के मन में यही असमंजस था कि यह हमारे काम में आएगा या नहीं, पर आज ट्रैक्टर का एक किसान भाई के जीवन में क्या महत्व है यह आप सभी किसान भाई अच्छे से जानते हैं। इन मशीन्स के क्या-क्या प्राइस है वह और भी डिटेल आप जानना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर फ़ोन करके सारी डिटेल ले सकते हैं। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।